कोरोना की लड़ाई में स्वास्थ्य विभाग लगातार कोरोना वॉरियर बना हुआ है, यानी कि फ्रंट पे खड़े हैं। और ऐसे में जो आयुर्वेदिक है, जिस पर लोगों को हमेशा विश्वास रहता है, वो क्या काम कर रहा है। हमारे साथ फरीदाबाद के डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हैं, अ, जसबीर सिंह अहलावत जी। जसबीर जी, आयुष डिपार्टमेंट कोरोना की लड़ाई में किस तरह योगदान दे रहा है? क्या किसी तरह की कोई औषधि दी जा रही है या फिर किस तरह से लोगों की मदद की जा रही है?
हमारा विभाग लगभग पिछले दो माह से इस कार्य में सक्रियता से जुटा हुआ है और इसमें हम लोगों को इम्यूनिटी बूस्टिंग के लिए व इसके बचाव के लिए हम और इसके साथ साथ एक यहाँ जो हमारा ईएसआई मेडिकल कॉलेज है उसमें हम इसका ट्रीटमेंट भी उपलब्ध करा रहे हैं। जो लोग पॉजिटिव केस एडमिट हुए हैं उनको आयुर्वेदिक औषधि दे करके उनका ट्रीटमेंट में भी भागीदार हम हैं।
इम्यूनिटी पावर बूस्टिंग की बात की आपने और साथ में साथ कहा कि जो लोग कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं उनको भी दवाई दे रहे हैं। किस तरह की दवाई है? क्या कोई, अ, फायदा हुआ है? किसी का कोई रिजल्ट अभी तक सामने आया है? इम्यूनिटी पावर बढ़ाने से क्या फायदा होता है?
इम्यूनिटी पावर बढ़ाने से हमारे लिए ये सबसे एक अहम मुद्दा है कि किसी भी व्यक्ति को जितनी भी उसकी इम्यून पावर वीक होगी, बीमारी का खतरा उतना ही उसमें ज़्यादा बढ़ता है। लेकिन जिस व्यक्ति की इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग है उसमें इस बीमारी का प्रभाव नगण्य हो जाता है। तो उसके लिए हम औषधि उपलब्ध करा रहे हैं तो लोगों को इस वायरस की चपेट में ना आए, जिससे वो आगे स्वस्थ रह सके।
इम्यूनिटी पावर बढ़ाना जरूरी है, चाहे कोई भी बीमारी हो, कोरोना हो या फिर किसी बीमारी के लिए।
कोई भी बिल्कुल जरूर।
ये कुछ दवाइयाँ हम देख पा रहे हैं, ये कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं जो आयुष डिपार्टमेंट द्वारा दी जा रही है और किन लोगों को दी जा रही है?
ये छह मेडिसिन आयुष विभाग हरियाणा सरकार द्वारा हमें भेजी गई हैं, जिनको हम जनता के बीच इसके इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए उपयोग में ला रहे हैं और नियमित रूप से वितरण कर रहे हैं।
किन लोगों को दी जा रही है?
ये उन लोगों को दी जा रही हैं जो लोग अग्रिम पंक्ति से अपना इसके बचाव में लगे हुए हैं। उसमें पुलिस विभाग भी शामिल है, स्वास्थ्य विभाग भी शामिल है। इसके अतिरिक्त इसमें जो है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के सफाई कर्मी भी इन्वॉल्व है।
कुछ दवाइयों के बारे में जानकारी दे सकते हैं कि कौन-कौन सी दवाई है जो इम्यूनिटी पावर बढ़ा सकती है, ताकि जो हमारे दर्शक देख रहे हैं उनको भी जानकारी मिल सके और अगर वो भी इम्यूनिटी पावर बढ़ाना चाहें तो इस तरह की दवाई ले सकते हैं। कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं ये?
इसमें मैं आपको अवगत कराना चाहूँगा कि हमारी गिलोय घनवटी जो कि एक अहम पार्ट है, जो कि हमारे आम भाषा के अंदर गिलोय के नाम से जानी जाती है, जिसकी ये सत्व को तैयार करके इसकी औषधि तैयार की जाती है, इसको गिलोय घनवटी कहते हैं, जो कि इम्यून पावर बढ़ाने के लिए बहुत उत्तम औषधि। इसके अतिरिक्त इसमें अगस्त हरित की जो दूसरी औषधि हम यहाँ देख रहे हैं, जो कि इसका लंग्स की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बहुत अहम योगदान है, जिसको हम आम तौर पर प्रयोग करते हैं और जो बहुत उत्तम रिजल्ट देती है।
क्या ये दवाइयाँ आम जनता को भी दी जा रही है या फिर कुछ किसी तरह का प्रोसेस है कि किस तरह से ये लोग इसको ले सकते हैं ताकि वो भी अपनी इम्यूनिटी पावर बढ़ाई बढ़ा सकें और इस लड़ाई से लड़ने में मदद ले सकें?
आज की डेट में हरियाणा सरकार के आयुष विभाग द्वारा जो औषधियाँ जारी की गई हैं वो अभी तक तो इन चार विभागों के लिए जारी की गई थी। उसके उपरांत आज जो सेकंड एडवाइजरी जारी हुई है उसके तहत सभी सीनियर सिटीजन्स, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, आशा वर्कर, एएनएम व समाज के अन्य लोग जो इस कार्य में जुटे हुए उनके लिए उपलब्ध कराई जा सकती। आम जनता के लिए सभी की औषधियाँ मार्केट में विद्यमान हैं, जो वहाँ से खरीद करके वो अपनी इम्यून पावर को बढ़ा सकते हैं, जिसमें बहुत उत्तम रिजल्ट आएंगे।
तो आयुष डिपार्टमेंट की तरफ से इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए लगातार कोरोना वॉरियर यानी कि पुलिस, एएनएम और जो अन्य लोग जो इस लड़ाई में फ्रंट पे खड़े हैं उनको इम्यूनिटी पावर बढ़ाने की दवाई दे रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये अलग-अलग दवाइयाँ हैं और अलग-अलग नाम हैं। ये लगातार जो पुलिस महकमा है या फिर अन्य लोग हैं जो इस लड़ाई में लड़ रहे हैं उनको दी जा रही है ताकि इम्यूनिटी पावर किसी भी बीमारी से लड़ने के लिए अहम होती है और अगर किसी व्यक्ति की इम्यूनिटी पावर अच्छी होती है तो कोरोना से भी काफ़ी हद तक बचाव किया जा सकता है और इसीलिए आयुष डिपार्टमेंट लगातार अपनी कोशिश जारी रखे हुए है। Vinay Singh, total news, Faridabad.